सबसे पहले आप सभी को नाक पंचमी की बहुत बहुत सुप कामनाईयों बधाई भगवान भूले नात आप सभी की मनों कामनाई को पूर्ड करें जो भी आपकी मनों कामनाई हो और आप सभी को खुस रखें और स्वस्थ रखें तो आज है सोमवार सुमवार को कोई ब्लॉग नहीं गया था हलाकि संडे को ब्लॉग सूट हुआ था लेकिन एडिट नहीं हो पाया तो संडे वाला ब्लॉग देखते हैं कब जाएगा आगे पीछे जाएगा जब जाएगा हलाकि यह मंडे को ब्लॉग है बच्छे सुबा अभी 6 बज रहे हैं और स्कूल जा रहा है मंडे को सुबा 20 हो रही थी जिसकी वज़ा से मैं टहलने भी नहीं गई और फिर बच्चों का टीपिन लंच त्यार किया बच्चे स्कूल गए सुबा बच्चों के लंच में बनी थी भिंडी की सब्जी और रोटी तो हमने तोचा चलो आज थोड़ा सा सूटिंग करते हैं बच्चों को दिखा देते हैं तो उनके पापा बच्चों को रोड तक बस तक छोड़ के आएंगे सबसे पहले अब बूर्मार निक, सूपर बाट आदे रहादे कैसे आप सब आई हो बहुत ही होंगे हीलदी, स्वस्त होन गे और भाश सारा खुस भी होंगे साथ ताख में अभी बच रही सूबा के साड़े साथ और गर की सारी साब सपाई डस्टिंग हो चुकी है बच्चे स्कूल जा चुके हैं और हस्बेंट भी आज जा चुके हैं जल्दी इंपकाम था ओफिस में तो इसलिए चली गए आप लोग पुछते हैं कौम से काम करते हैं तो हमारे हस्बेंट सिच्छा भी भाग से जुड़े जो बड़े बच्चे जैसे कई बार आप लोगों को बताया है जैसे इंटर के बाद से जहां बच्चे पढ़ते हैं बी ये बी कॉम एमसी एम टेक बी टेक लॉग मतलब बहुत सारी ऐसी बड़े बच्चों का स्कूल है तो वहां पर हमारे हस्बेंट की जॉप है सरकारी ज लेंटेंग बांतरोम बरामदा आए आगे कच्चा है उसके आगे बरामदा दा तो बस सरकारी आवास में और घ्रल आधर गुम आधर में बहुतKevin बड़ेंगों पानी मिलता है 24 गंटे और टहलने का घूमने का खुली हवाओं का वाता वरण होता है ना जब तब तो हम प्राइबेट में थे तो फूल के एकदम गुबारे जैसे हो गए थे तब यद भी ज़्यादा खराब रहती थी क्योंकि दिन भर खाना दिन भर सोना लेकिन जब से सरक कर दिया है बरतर कडाई वड़ाई धुल दिया है और सबजी रोटी बनाई थी सुबा सूटिंग नहीं की ती कि देर हो गया था आज हम देर में सो के हुटे थे तो देर हो गया तो इसलिए सुबा कोई सूटिंग नहीं कि बच्चे स्कूल गए हैं कुछ खाके नहीं गये आहने हैं बच्कैंजें घणया मुचें नहीं जक्ता हूं करती हैं बसने सारे कप्रें थूले अच्छा किया था हूं ने कीव नहीं है डूलाटा तो सबसे पहले गरम पानी पी लेते हैं जाड़ू लगा लेते हैं असनान कर लेते हैं आप छोटा गनी है अभी आたester के से नहीं बहुता हिए अच्भ आ करने के लिए कोरली मुझ इंतु करण लेती हैं आप सब्वक्रावातेशेन लेकिन फिर यह होता है कि बच्चे जाएंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, लिखेंगे नहीं, तो फिर आगे कैसे बढ़ेंगे, थोड़ा सा तब करना ज़रूरी है ना, अभी विद्याथी जीमन है, बच्चों का सारा दिन चबता रहता है, स्कूल से आते हैं, खाना पीना ख फुरसक नहीं पाते हैं, आठ-9 बजे फुरसक पाते हैं, तो खाना खाते हैं, एक डेढ़ घंटे टीवी देखते हैं, साड़े रवजे सो जाते हैं, घिरवही साड़े पांच बजे सुबा उट जाते हैं, तो ऐसे दिन बीच जाता है, लेकिन छुट्टी की दिने में तो अच्छा है मुझे भी अच्छा लगता है और बाते तो बहुत हैं लेकि पहले पानी पी लेते हैं पीने के बाद तुरंद घर के कामों में जूड जाती हूं जैसे की साब सफाई जाड़ू बहारू चदर वद्दर पहले ही जाड़ के बिछा दिया है कीचन में तकत हमने डाल रखा है सबसे जादा दिक्कत होती है ना मुझे जाड़ू पोचा करने में लेकिन एक बार जाड़ू पोचा हो जाता है तो मुझे आसान भी रहता है अच्छा भी लगता है यह बैठ के सब्जी अब जी कट करना या फिर चावल मिनने वाला काम होता है और इधर वाले कमरे में पूरा बेड एक तकत इधर अलमारी फ्रीज एसब हैं और आगे बरामदे में गाड़ियां खड़ी होती है तो बस जाड़ू लग चुका है कुड़ा उठा लेते हैं और गरम प्यानी पीने के बाद ना तुरंत काम करने लगो तो बहुत ही चुके थे बज़े से बाहर लेकि जाते थे बारी सा जाती थी तो फिर अंदर डाल दिया है और ये वाला चद्दर भी चादिये हैं जो गुदूले थे उसको वहीं पे अभी पड़ा है जब अच्छे से सूख जाएगा तो फिर अंदर रखती आ जाएगा बाकी ओड़ने भाले चद्दर हजबेंड के कपडे बच्चों के कपड़े अरे बहुत्त सारी काम होझाते हैं हैं थोड़े थोड़े काम होते हैं लेकिन एक इनसान की उपर अगर सारे काम डाल meant तो बहुत सारे काम हो जाते हैं तो बस नहां के बस ओट्स की तैयारी कर रहे हैं यहां पर सबसे पहले अपना नास्ता बनाएंगे तो ओट्स चढ़ा दिया है दूद और ओट्स इसमें डाला है बस और कुछ नहीं डाला है उसके बाद यह साथ से आठ मिनिट में बहुत जल् जातना है क्योंकि साम को टाइम इसमें दूद गरम होगा तो दही को छोड़े भगुने में काली कर लेते हैं और जो थोड़ा-स दही है ना इसमें बेसन मिक्स करके कड़ी बनेगी तो यह दिखिए कि इतना बढ़ीयां दही जमा आया तो जो थोड़ा-स दही लिया था उस और कड़ी तो बहुत तरीके से बनती है पंजाबी कड़ी, गुजराती कड़ी, मराथी कड़ी, राजस्थानी कड़ी लेकिन ये मेरी कड़ी जो बन रही है न यूपी वाली कड़ी है हमारे यूपी स्टाइल में और इधर जो ओट्स बनाया था इसमें हम जैगरी पाउडर डाल के अच्छे जिम्मेक्स कर देंगे मतलब हाथ दो है काम दिमाग दिमाग जो कर जितना मेरा चल रहा है ना बस उतना चला रहे हैं तो बस ओट्स हमारा तयार हो चुका है और वेसन का घोल तयार हो चुका तड़का हमने सोचा जितनी देर तक हम हाथ से कटिंग करेंगे इससे अच्छा एक चौपर से चौप कर लेते हैं फटा पट से हो जाएगा और इससे बारिक भी हो जाएगा दूनों काम हो जाएगे तो हरी मीटची और दोप्याज को चौपर से चौप कर लिया है तड़के में हमने लिया मेथी दाना जीरा और कड़ी पत्ता तोड़ लाया बाहर से तो सबसे पहले हम चाबल चड़ा देते हैं एक तरफ चाबल हमारा बन जाएगा और एक तरफ हम कड़ी जो है चौँख में बना सकते हैं लेकिन हमने आज तीनों डाला है हमने का देखते हैं आज कैसी बन दी है थोड़ा सा एक सिप्रेमेंट करते हैं और उसके बाद हमने कड़ी पत्ता डाला है मेथी जीरा डाला है प्याज हरी मिर्ची का तड़का जो हमने चौपर से चौप करके रखा था उ परका याखे से पक जायें उसके बादही याखे क्रिया जिस इनने गहते वने हमाता है दछका फचिस इताल आपको मिधिशनार है जब उबाल आ जाए तो आप इसको छोड़ सकते हैं लेकिन जब तक इसमें उबाल ना आये ना तब तक आप इसको चलाते रहें तो दही फट जाती है कड़ी बिकार हो जाती है अच्छी नहीं होती है बस इसमें नमक डाल देते हैं कड़ी हमारी बनती रहेगी पकती रहेगी कड़ी कढ़ने में टाइम लगता है 20-25 मिनट जब तक कड़ी ना कड़े ना तब तक उसका स्वाद नहीं आता तो कड़ी कढ़ती रहेगी चावल बनता रहेगा तब तक हम पकोड़ियों के लिए तयार कर लेते हैं बचे हुए बेशन में डाला है प्याज हरी मिर्ची और हरी धनिया की पत्ती थोड़े से मसाले जैसे यह सबजी मसाला हल्दी साबूची जीरा और थोड़ा सा कीचन किग और इसको अच्छे सी कर लेना है मिक्स आप अपनी मन पसंद कि अंशार मसाले डाल सकते हैं या फिर आ पर बच्चे से बड़े खाते हैं जैसे इधर कड़ी बनी और फटपर इसमें डाल दी तो बस कड़ी बनके तयार है जोटी वाली गडाही में बड़ी से नमबर आप लोग दे देना भाई जो भी देना होगा या फिर लाइक कर देना अगर अच्छा लगे तो और उसके बाद यहां पर हमने बाउल में निकाल लिया है ओट्स तो यह थोड़ा सा ज्यादा था तो जो कप वाला है इसको सामके टाइम खाएंगे और जो यह बाउल वाला है इसको दोपार में खाएंगे आज नास्ता करने में थोड़ा सा लेट हो गए थे मतलब थोड़ा सा क्यास नौ की बजाया दस हो गए थे और ओट्स खालोना तो बहुत देर तक भूख नहीं लगती ज्यादा बरतन थे नहीं हमने सोचा चलो हाथ के हाथ इनको भी निप्टा देते हैं यह जो कड़ी ओड़ी बनाए थे ना इसे छोटे थोड़े से बरतन थे और आज कल पानी नहीं आ रहा कल अमने कपड़े दूले से धूप नहीं हुई थी बारिस हुई थी आज इतनी तेश धूप हुई है कि पूछो मत और डर के जी रहे हैं कि मतलब गेहूं धूल देंगे तो पता नहीं बारिस आ जागे जो कड़ी चावल खाएगा उसको तो बहुत ही मज़ा आएगा स्वा a झालः देते हैं बना लिए हैँ चल्क है थोड़ी देर अराम करेंगे लेट रच सुबह से वर लिए है ना तो थोड़ी देर अराम भी जरूरी है नास्ता हो चुगा थोड़ите कर दो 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 झाल द रही है कि पंःण कोका भाधा चर्ड़ी बाते हैं जैसे जब यहां पर जलती है तो नहीं लेकिन कुछ कुछ कटिंग करते हैं तो सब लोग आके बाते करते हैं और सामके टाइम आप लोग कहते हैं सेयर करने का मेरा मन नहीं होता जिकते हैं गर में होता है ना सभी लोग कभी बंडी पहने के घूमild होता इस ट्रीग से ऐसीर वहां क्थ हम पहने चुना क्वान तो यह सब बाते हैं ना कुछ परसनल बातцеं भी होती हैना जो कि कंड़े साम के टाइम कोसित करते हैं कि एक दो चार काम ही सूट करते है बाकी कुछ नहीं सूट करते है जब कहीं बाहर जाएंगे फैमली के साथ अब लोग देखते ही होंगे बच्चे है तो हस्वेंड है मैं हूँ और हैं प्रयुश कोई नहीं ही रहता है मैं थोड़ी देर हराम करती हूँ और वीडियो में आप लोगों से मिलती हूँ सीधा दोपार को मिलेंगे लंज टाइम पर साम के चार बच चुके हैं बच्चे स्कूल से आ चुके हैं खाना पीना उनका हो चुका है यानि चार बजेने में दस मिनट बाकी थे पानी ना पीएं और आदे घंटे तक पानी ना पीएं खाना खाने के बाद तुरंट सुएं ना इधर उधर कम से कम आदा घंटा तो आप टहले ही टहले जरूर खाना खाने के बाद